Hello everyone, welcome back. और आज का टॉपिक है हमारा इकोनॉमिक प्रॉब्लम। प्रॉब्लम आप सबको पता है प्रॉब्लम्स होते क्या हैं। अब प्रॉब्लम्स की बात करते हैं हम लोग इकोनॉमिक में क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं और किस तरीके से ये प्रॉब्लम क्रिएट होती है, क्यों क्रिएट होती है। तो आज पढ़ेंगे हम लोग इकोनॉमिक प्रॉब्लम के बारे में। It is a problem of choice involving the satisfaction of unlimited wants out of limited resources have alternative uses. यानी आप कह सकते हो कि ये प्रॉब्लम ऑफ चॉइस के वजह से हमारा इकोनॉमिक प्रॉब्लम अराइज होती है। चॉइस क्या है भाई, हमारे पास क्या है, रिसोर्सेस क्या है, स्केयर है, स्केरसिटी है, रिसोर्सेस की कमी है, और resources are limited in the relation to the demand and economy can not produce all the what people want. We can't produce, हम वो सभी चीजें प्रोड्यूस नहीं कर सकते जो हमें चाहिए, जो ह्यूमन बींग्स के नीड्स एंड वांट्स के लिए जरूरी होता है। यानी क्योंकि हमारे पास रिसोर्सेस क्या है भाई, तो हमारा रिसोर्सेस है लिमिटेड, इसलिए हम इसको क्या करते हैं, प्रोड्यूस नहीं कर सकते। दूसरा हमारा है unlimited human wants. Unlimited human wants का मतलब है कि हमारे जो वांट्स है ना अनलिमिटेड है। आप ही का वांट्स देख लीजिए, कोई लिमिटेड है क्या? नहीं ना। हमारे वांट्स क्या है, unlimited, they can never be fully satisfied, जो कि पूरी तरीके से आपको उससे सेटिस्फाइड नहीं किया जा सकता। As soon as one want is satisfied, another new want emerges. जैसे ही आपकी एक वांट सेटिस्फाइड किया जाता है, दूसरी वांट्स अपने आप एराइज हो जाएगा। ये हमारा ह्यूमन नेचर है। अगर हमारी एक नीड्स फुलफिल होती है तो दूसरी नीड्स क्या होगा, अपने आप एराइज हो जाएगा। तो दूसरा रीजन है अनलिमिटेड। और तीसरा क्या है, alternative uses of resources. Alternative का मतलब होता है एक से बढ़, यानी एक तो हमारे पास है, जैसे मान लीजिए दूध है, दूध हमारा रिसोर्स मान लीजिए, अब इसके यूज क्या है, अल्टरनेटिव, यानी दूध से आप क्या बना सकते हो, मिठाइयां बना सकते हो, दूध से कॉफी बना सकते हो, चाय बना सकते हो, दही बना सकते हो, मक्खन बना सकते हो। बहुत सारी ऐसी कैटेगरीज है जो कि आप दूध के से क्या कर सकते हो, यूज कर सकते हो। तो you have the alternative uses. Resources are only not only scarce, but they can also be put to various uses. It make choice of among resources more important. ठीक है, आपके पास रिसोर्सेस है और इसके वेरियस यूज है, बहुत सारे यूज है। जैसे आपके पास हमारा कार है, घर है, ट्रेन है, यस, बहुत सारी चीजें हैं और जिसके यूजेस क्या है, बहुत अधिक है। यानी कि हमारा रिसोर्सेस पहला क्या है, लिमिटेड रिसोर्सेस है, दूसरा अनलिमिटेड वांट्स है, और तीसरा है हमारा अल्टरनेटिव यूजेस। ये तीन ऐसे प्रॉब्लम है जिसकी वजह से हमारा इकोनॉमिक प्रॉब्लम क्या होता है, अराइज होता है।
आगे देखते हैं हम लोग economics क्या होती है। अब इसको हम लोग नेक्स्ट टॉपिक में पढ़ेंगे, economics और टाइप्स ऑफ economics, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको पसंद आई हो तो भाई लाइक और सब्सक्राइब मार दो, डरो मत, शर्माओ मत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।